सो हे गाइस, सब सबका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आप एक jio POS plus के रिटेलर है तो jio POS plus की न्यू वर्जन आ चुकी है। यहाँ पर जो jio POS plus की ये वर्जन है यह पुरानी वर्जन है, तो jio POS plus की न्यू वर्जन आ चुकी है। हमने इस jio POS plus को काफ़ी दिनों से अपडेट नहीं किए थे, लेकिन अभी हम अपडेट करेंगे। यहाँ पर प्ले स्टोर पर सिंपली जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं jio POS plus की जो न्यू वर्जन है वो आ चुकी है। यहाँ पर जो jio POS plus के न्यू वर्जन है ये 1.6.6 है। तो इस एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है। अगर इस जियो एप्लीकेशन को अपडेट नहीं किए हैं तो सिंपली यहाँ अपडेट पर क्लिक करके प्ले स्टोर में आकर अपडेट पर क्लिक करेंगे तो आपका jio POS plus जो है वो अपडेट हो जाएगी। तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि jio POS plus के अंदर न्यू चेंजेस क्या क्या है, क्या नहीं किया है, सारी जानकारी आपको डिटेल में देंगे। तो सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारी jio POS plus यहाँ पर अपडेट हो चुकी है, तो सिंपली अभी ओपन करेंगे। ओपन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो जो भी आपका यूजर आईडी है और पासवर्ड है उसे सिंपली आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है, मतलब जो भी आपका यूजर आईडी पासवर्ड है उसे डाल के लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपका jio POS plus यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं jio POS plus की जो न्यू वर्जन है वो यहाँ पर आ चुकी है 1.6.6। तो ये jio POS plus की न्यू वर्जन है। तो चलिए हमने अभी लॉगिन कर रहे हैं, देखते हैं लॉगिन हो रहा कि नहीं हो रहा। तो यहाँ पर मेरा jio POS plus अभी सक्सेसफुली लॉगिन होने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा jio POS plus successfully login हो चुका है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ थ्री लाइन पर ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया है। अगर आपने अभी तक इस jio POS plus को अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिए, क्योंकि अगर अपडेट नहीं करते हैं तो आपका जो पुराना jio POS plus रहता है, मतलब ओल्ड वर्जन जो jio POS plus रहता है, उसमें अगर आप रिचार्ज करने जाते हैं या न्यू सिम एक्टिवेशन एमएनपी करने जाते हैं तो ऑटोमेटिक ही बैक हो जाता है। इसीलिए आपने jio POS plus को अपडेट कर लेना चाहिए, क्योंकि न्यू वर्जन अगर अपडेट नहीं करेंगे तो आपका वो प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो प्ले स्टोर में जाके आप सिंपली इस jio POS plus के न्यू वर्जन को आप अपडेट कर सकते हैं। और ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए, आगे भी इस तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।